सो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका स्वागत है मेरी इस वीडियो इस वीडियो के अंदर जो कि होने वाली है SALAAR MOVIE REVIEW पे। और तुम्हारे भाई ने सबसे पहले सलार मूवी देख ली है और भाई काफी ही ये वाली परफॉर्मेंस दिया भाई प्रभास भाई ने, और मतलब कोई शब्द ही नहीं है भाई, इतनी तगड़ी मूवी लगी ना मेरे को ये, मतलब मेरे को कलेक्शन वगैरह से कोई मतलब नहीं है, तो मूवी पे आता हूँ सीधा। इतनी तगड़ी, इतनी खतरनाक मूवी है ना भाई, 2023 की सबसे बेहतरीन मूवी मैं इसको बोल सकता हूँ। इसके लेवल पे अभी तक कोई आई नहीं है 2023 के अंदर, जहां तक मेरे को याद है। सो, इतनी तगड़ी है। इससे पहले अभी एनिमल आई थी। सो, जो लोग बोल रहे हैं कि एनिमल में काफी ज्यादा एक्शन था, काफी ज्यादा थ्रिलर थी, काफी ज्यादा वायलेंस था, तो भाई एक बार जाके सलार देखो, तुम्हें वायलेंस पता चलेगा कि क्या हुआ है। इतनी खतरनाक, इतना मतलब मूवी की अगर मैं बात करूं तो मूवी जैसे केजीएफ वाली थी, सो उसी टाइप की स्टोरी रखी गई है कि आ, एक जगह होती है खानसार, सो उसके अंदर सब एक चेयर के लिए लड़ रहे होते हैं, कुर्सी के लिए, अपना राज राज हासिल करने के लिए, जैसा केजीएफ में होता है। सो उसी तरीके से इसमें भी होता है। और प्रभास की एंट्री जो होती है भाई साहब, खतरनाक भाई। और खानसार के अंदर जब वो एंट्री होती है, एक नंबर भाई, मजा आ गया। मतलब ये देख लो, पूरा पैसा वसूल है। और अब जल्दी से इसका पार्ट टू का इंतजार है भाई। ये सस्पेंस में डाल दिया, मेरे को लगा कि ये एक ही मूवी के अंदर पूरी स्टोरी कंप्लीट हो जाएगी, बट इन्होंने भाई लास्ट के अंदर तो सस्पेंस डाल दिया कि पार्ट टू भी आएगा। सो ये थोड़ा वो था कि अब काफी टाइम रुकना, वेट करना पड़ेगा, साल दो साल में इसका पार्ट टू आएगा। सो एक ये है बस। लेकिन इतनी तगड़ी मूवी है, जो मेकर्स हैं इसके वही केजीएफ वाले हैं जिन्होंने करी है। और सो उनसे एक्सपेक्टेड भी यही था कि प्रभास के अंदर से जो चीज़ मिस हो रही थी इतने सालों से बाहुबली वाली टाइम की, वो चीज़ एक पॉलिश करके निकले। सो प्रभास में, प्रभास सर में से उन्होंने वो चीज़ निकाली और काफ़ी बढ़िया तरीके से वो चीज़ हमें सलार में देखने को मिली। सो बेसिकली कहानी ये है कि दो जिगरी दोस्त होते हैं, उसके बाद वो एक दोस्त उसकी हेल्प करता है खानसार के अंदर। सो उसको सजा भी मिलती है हेल्प करने की, बट वो वहां से उसको निकलवा के, बचवा के खानसार से बाहर करवा देता है। फिर जो वो बड़े होते हैं, लेकिन वो वादा करके निकलता है कि तू मेरे को जब भी बुलाएगा मैं आऊंगा। सो बचपन की दोस्ती दिखाई गई है कि कितनी पक्की है। फिर वो जवान हो जाते हैं पच्चीस पच्चीस साल के बाद, फिर उसको वो याद करता है, फिर प्रभास को वापस खानसार में लेके आता है। और वहां पे फिर वो जो लड़ाइयाँ होती है भाई साहब, तगड़ी ऊंधी लड़ाई होती है, काफी बेहतरीन। और भाई प्रभास की जो इसमें है ना भाई, मजा आ गया देख के और काफी बढ़िया लगी मेरे को सलार। सो अभी मेरे को नहीं पता कि इसने डंकी का रिकॉर्ड तोड़ा नहीं तोड़ा, क्या हुआ, बट भाई सलार मूवी देखी, मेरे को मज़ा आ गया। मुझे कोई मतलब नहीं है कौन क्या बोल रहा है, मैं अपना होनेस्ट रिव्यू देने आया हूँ जो मैं दे रहा हूँ। और बात करें डंकी की, तो डंकी अभी मैंने देखी नहीं है, बट डंकी का भी काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि सलार को पीछे छोड़ दिया ये वो। सो रूमर्स तो काफ़ी बनते हैं, आप लोगों को पता ही है, बट अभी डंकी भी देखूंगा मैं। सो उसके बाद देखते हैं कि कौन सी वाली अच्छी होगी कौन सी नहीं, उस पर एक शॉर्ट वीडियो बना दूंगा या फिर फुल वीडियो बना दूंगा, वो बात की बात है। बाकी अगर बात करूँ तो सलार मूवी देखनी है चाहिए या नहीं, तो भाई ज़रूर देखनी चाहिए। आपका पूरा पैसा वसूल है, टाइम वसूल है, आप जाके थिएटर्स में देख सकते हैं और काफ़ी तगड़ी होने वाली है। सो ऐसा नहीं है कि आप बोर हो जाओगे, बहुत बेहतरीन मूवी है, आप जाके देख सकते हैं। सो thank you, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। सो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।